दोस्तों, आज के इस video के माध्यम से हम ये सीखने वाले हैं कि हम किस प्रकार से reverse forward starter का control wiring करेंगे, वो भी इंटरलॉकिंग के साथ में। और साथ ही साथ में हम ये भी समझेंगे कि inching और non inching reverse forward starter क्या होती है। तो चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, reverse forward starter में आपको दो कॉन्टैक्टर का इस्तेमाल करना पड़ता है और जो हमारा मोटर होता है, मोटर के प्रोटेक्शन के लिए हम एक ओवरलोड रिले का इस्तेमाल करते हैं। अब जो हमारा मोटर होता है, उस मोटर को forward डायरेक्शन में रन कराने के लिए forward पुश बटन का इस्तेमाल करते हैं और रिवर्स डायरेक्शन में रन कराने के लिए रिवर्स पुश बटन का इस्तेमाल करते हैं। ये जो हमारा पुश बटन होगा, इसके पीछे जो एलिमेंट लगा होगा वो एनओ एलिमेंट होना चाहिए। उसके बाद जो हमारा मोटर है, उस मोटर को स्टॉप करने के लिए हमें एक स्टॉप पुश बटन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। जब भी आप कभी wiring करने जाओ तो wiring करने से पहले आप सर्किट डायग्राम को बना लीजिएगा। सर्किट डायग्राम को बनाने के बाद आप उसको देख के wiring करिएगा, जिससे कि आपके wiring में कोई मिस्टेक ना हो, ठीक है। तो ये जो मेरा सर्किट डायग्राम है, इस सर्किट डायग्राम में आप देख सकते हो कि जो मेरा फेज सप्लाई आया है वो सबसे पहले एमसीबी में कनेक्ट है। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारा एमसीबी है, एमसीबी को इनपुट पावर सप्लाई हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दी है, ठीक है। अब इस एमसीबी से जो आउटपुट पावर सप्लाई गया है वो ओवरलोड रिले के एनसी कॉन्टैक्ट में गया है। तो जो हमारा फेज सप्लाई होगा इसमें से वायर को कनेक्ट करके जो हमारा ओवरलोड रिले है, ओवरलोड रिले का जो 95 नंबर का टर्मिनल है इसको इनपुट पावर सप्लाई दे दीजिएगा। 95 नंबर टर्मिनल और 96 नंबर टर्मिनल ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टैक्ट होता है, ठीक है दोस्तों। अब आपको क्या करना है कि जो आपका ओवरलोड रिले का आउटपुट पावर सप्लाई है उसको ले जाके स्टॉप पुश बटन के साथ में कनेक्ट करना है। तो हमने इसके 96 नंबर के टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके जो हमारा स्टॉप पुश बटन है, इस स्टॉप पुश बटन को इनपुट पावर सप्लाई दे दिए हैं। इसके बाद जो हमारा स्टॉप पुश बटन है, इस स्टॉप पुश बटन से हमारा जो forward पुश बटन है और जो रिवर्स पुश बटन है इसको इनपुट पावर सप्लाई दिया गया है। तो जो मेरा स्टॉप पुश बटन है इसके आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके जो मेरा पुश बटन है इसको इनपुट पावर सप्लाई दे दिया हूँ। इसी प्रकार से एक और वायर को कनेक्ट करके दूसरे पुश बटन को इनपुट पावर सप्लाई दे दिया हूँ। ये जो मेरा पुश बटन है इसको मैं forward के जैसे इस्तेमाल करूँगा और इस पुश बटन को मैं रिवर्स के जैसे इस्तेमाल करूँगा, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है, इन दोनों कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल पावर सप्लाई देना पड़ता है। तो इसको भी हमने इस एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल से जहाँ पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई मिलेगा, इस टर्मिनल से एक वायर को ले जाके जो मेरा कॉन्टेक्टर है, इन दोनों कॉन्टेक्टर को मैंने न्यूट्रल पावर सप्लाई कनेक्ट कर दिया हूँ। ए टू टर्मिनल हमारा यहाँ पर है और यहाँ पर है, तो इनको हमने न्यूट्रल पावर सप्लाई के साथ कनेक्शन कर दिए हैं। अब हमें क्या करना है कि जो हमारा पुश बटन है, यानी कि forward पुश बटन है, इसके आउटपुट टर्मिनल से जो वायर जाएगा वो रिवर्स कॉन्टेक्टर का जो एनसी कॉन्टैक्ट है इसको इनपुट पावर सप्लाई देगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि ये जो हमारा forward पुश बटन है इस पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल से एक वायर कनेक्ट करना है। तो इसके लिए मैं इस वायर का इस्तेमाल करता हूँ। इस वायर का जो एक सिरा है इसको ले जाके जो हमारा forward पुश बटन है इसके आउटपुट टर्मिनल के साथ इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। अब इस वायर का जो दूसरा छोर है, इस छोर को ले जाके जो हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर है, इस कॉन्टेक्टर का जो एनसी कॉन्टैक्ट है, ये हमारा एनसी है, तो इस कॉन्टैक्ट के साथ में आपको इस वायर को कनेक्ट करना है। तो इसको हम ले जाके इस पॉइंट पे कनेक्ट कर देते हैं। अब इसके बाद जो हमारा एनसी कॉन्टैक्ट है, एनसी कॉन्टैक्ट से जो आउटपुट पावर सप्लाई जाएगा वो forward कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल पे जाना चाहिए। तो इसके लिए मैं इस वायर का इस्तेमाल करता हूँ। ये जो मेरा वायर है इसको ले जाके एनसी कॉन्टैक्ट के साथ में कनेक्ट कर दूंगा। उसके बाद इस वायर का जो दूसरा सिरा होगा इसको ले जाके जो हमारा forward कॉन्टेक्टर है, forward कॉन्टेक्टर का जो ए वन टर्मिनल है, ए वन टर्मिनल इसका यहाँ पर है, तो इस टर्मिनल के साथ इस वायर को हम कनेक्ट कर देते हैं। अब इसके बाद ये जो हमारा रिवर्स पुश बटन है, इस पुश बटन से जो पावर सप्लाई जाएगा वो हमारे forward कॉन्टेक्टर का जो एनसी कॉन्टैक्ट है, इस एनसी कॉन्टैक्ट को इनपुट पावर सप्लाई देगा। तो इसके लिए मैं इस वायर का इस्तेमाल कर लूँगा। ये जो मेरा forward पुश बटन है, इसका जो आउटपुट टर्मिनल है ये वाली, इस टर्मिनल के साथ मैं इस वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। अब इसका जो आउटपुट पावर सप्लाई होगा इसको ले जाके जो हमारा forward कॉन्टेक्टर का जो एनसी कॉन्टैक्ट है, इस कॉन्टैक्ट के साथ इसको कनेक्ट करना है। तो हम इसको यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। अब इसका जो आउटपुट पावर सप्लाई होगा इसको ले जाके हमें रिवर्स कॉन्टेक्टर को ऑन कराने के लिए पावर सप्लाई देना होगा। तो इसके लिए मैं इस वायर का इस्तेमाल करता हूँ। इस वायर का जो एक सिरा होगा उसको हम एनसी कॉन्टैक्ट के साथ कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद इस वायर का जो दूसरा सिरा होगा इसको ले जाके जो हमारा forward कॉन्टेक्टर है, forward कॉन्टेक्टर का जो ए वन टर्मिनल है, इस टर्मिनल के साथ इस वायर को हम कनेक्ट कर देंगे। तो अभी जो हमने wiring की है, इस wiring में हमने जो हमारा होल्डिंग सर्किट है इसको कनेक्ट नहीं किए। यदि आप आपके सर्किट में होल्डिंग सर्किट को नहीं कनेक्ट करते हो तो इसको हम कहते हैं inching सर्किट। inching सर्किट में क्या होता है समझ लीजिए। देखिए जो हमारा पावर सप्लाई है इसको मैं एक बार ऑन कर देता हूँ। ऑन करने के बाद जो मेरा रिवर्स पुश बटन है, इस पुश बटन को प्रेस करूंगा तो मेरा जो रिवर्स कॉन्टेक्टर है ये ऑन हो चुका है। अभी आप देख सकते हो मैंने पुश बटन को प्रेस करके रखा हूँ। जैसे मैं इसको रिलीज़ करूंगा मेरा कॉन्टेक्टर ऑफ हो जाएगा।
यदि आपने इसमें होल्डिंग सर्किट नहीं बनाया हो तो इस कंडीशन में हम कह सकते हैं कि जो हमारा सर्किट है वो inching सर्किट है, यानी कि जब तक हम पुश बटन को प्रेस करेंगे तब तक ही हमारा कॉन्टेक्टर ऑन रहेगा और जैसे ही हम इसको रिलीज करते हैं तो कॉन्टेक्टर हमारा ऑफ हो जाएगा। तो अभी जो हमारा सर्किट है ये हमारा inching सर्किट हो गया। inching सर्किट का इस्तेमाल हम ऐसे जगहों पे करते हैं जहां पे हमें किसी मोटर को थोड़ा-थोड़ा करके मूवमेंट कराना हो। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि जो आपका होस्ट होता है उस होस्ट को यदि आपको थोड़ा सा मूवमेंट कराना है तो उसके लिए आप इस पुश बटन को एक बार प्रेस करके रिलीज कर दोगे, जिससे कि हमारा मोटर थोड़ा सा आगे चल के रुक जाए। तो थोड़ा सा मूवमेंट कराने के लिए हम inching सर्किट का कनेक्शन करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब यदि आप non inching reverse forward starter बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपको एक होल्डिंग सर्किट भी ऐड करना पड़ेगा। तो होल्डिंग सर्किट कैसे ऐड करेंगे समझ लीजिए। तो होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, जो आपका पुश बटन है पुश बटन के पैरेलल में आपको उसी कॉन्टेक्टर का एनओ कॉन्टैक्ट इस्तेमाल करना है। दोस्तों यहाँ पे गलती से रिवर्स लिख गया है, ये जो हम एनओ कॉन्टैक्ट इस्तेमाल करेंगे ये forward कॉन्टेक्टर का होगा, तो मैं इसमें करेक्शन कर देता हूँ। ओके, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया forward एनओ, यानी कि ये जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट होगा वो इस कॉन्टेक्टर का होना चाहिए और इस कॉन्टेक्टर को होल्ड करने के लिए इसका ही एनओ कॉन्टैक्ट हमें इस्तेमाल करना है। तो wiring हम कर देते हैं। देखिए ये जो मेरा forward पुश बटन है, इस पुश बटन का जो इनपुट पावर सप्लाई है, जैसे कि आप देख सकते हो इनपुट पावर सप्लाई इस वायर के द्वारा दिया गया है, तो इसी वायर के साथ में आपको एक और वायर को कनेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे ब्लू वायर का इस्तेमाल करता हूँ कनेक्शन करने के लिए। मैं इस वायर को ले जाके जो मेरा forward पुश बटन है इसके इनपुट टर्मिनल पे इसको कनेक्ट कर दूंगा। ओके, हमने इस वायर को कनेक्ट कर दी है। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा होगा इसको ले जाके जो हमारा forward कॉन्टेक्टर है, इस कॉन्टेक्टर का जो एनओ कॉन्टैक्ट है, जैसे कि आप देख सकते हो एनओ कॉन्टैक्ट ये वाला है, तो इसके साथ में हम इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। अब इस आउटपुट टर्मिनल से जो वायर जाएगा वो ए वन टर्मिनल पे जाके कनेक्ट होगा। तो मैं इसके लिए क्या करता हूँ कि मेरा जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसके साथ में मैं एक वायर को कनेक्ट कर दूंगा। उसके बाद इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको ले जाके जो हमारा ए वन टर्मिनल है उस ए वन टर्मिनल के साथ इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो ये जो हमारा forward कॉन्टेक्टर है इसको होल्ड करके रखने के लिए होल्डिंग सर्किट हमने बना दिए। ठीक है, अब इस रिवर्स कॉन्टेक्टर को भी सेम टू सेम कनेक्शन करेंगे। तो इसके लिए मैं इस ब्लू वायर का इस्तेमाल करूंगा। ब्लू वायर को ले जाके जो हमारा रिवर्स रिवर्स पुश बटन है इसके इनपुट टर्मिनल पे इस वायर को कनेक्ट कर दूंगा। अब इसका जो आउटपुट टर्मिनल है इसको ले जाके एनओ कॉन्टैक्ट के साथ हमें कनेक्ट करना है। अब इसका जो आउटपुट है इस आउटपुट टर्मिनल से हम एक वायर को कनेक्ट कर देंगे।
और इस वायर को ले जाके हमें ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, जिससे कि हमारा जो कॉन्टेक्टर है इसको फेज सप्लाई मिल जाए। तो दोस्तों ये जो सर्किट डायग्राम है, इस सर्किट डायग्राम के अनुसार हमने कनेक्शन कर दिए। इस सर्किट डायग्राम के साथ में मैंने दो लैंप को कनेक्ट कर दिया हूँ, जिससे कि हमें ये मालूम चले कि हमारा कॉन्टेक्टर ऑन हुआ कि नहीं हुआ। forward कॉन्टेक्टर ऑन होने पे ये वाला लैंप ग्लो होगा और रिवर्स कॉन्टेक्टर के ऑन होने पे ये वाला लैंप ग्लो होगा, ठीक है। अब चलिए दोस्तों ये जो हमारा reverse forward starter होता है इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं। देखिए जब आपको मोटर को forward डायरेक्शन में रन कराना हो तो इसके लिए आपको forward पुश बटन को पुश करना पड़ेगा। तो ये हमारा forward पुश बटन है, तो इसको मैं एक बार प्रेस करता हूँ। तो इसको प्रेस करते ही आप देख सकते हो हमारा forward कॉन्टेक्टर ऑन हो चुका है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि यदि आपका एक कॉन्टेक्टर ऑन है तो इस कंडीशन में दूसरा कॉन्टेक्टर ऑन नहीं होना चाहिए। यदि गलती से भी आपका दूसरा कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा तो शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो इसको भी हम चेक कर लेते हैं। तो forward कॉन्टेक्टर ऑन है, रिवर्स कॉन्टेक्टर को ऑन करने के लिए मैं इस पुश बटन को प्रेस करता हूं। इसको प्रेस करने के बाद भी आप देख सकते हो हमारा जो रिवर्स कॉन्टेक्टर है ये ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो हमने इंटरलॉकिंग यहाँ पे इस्तेमाल की है ये इंटरलॉकिंग अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। अब हम इसको ऑफ कर देते हैं। अब मेरा जो रिवर्स कॉन्टेक्टर है इसको मैं ऑन करने के लिए इस रिवर्स पुश बटन को प्रेस करता हूं तो आप देख सकते हो हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर ऑन हो चुका है। अब यदि मैं इस forward पुश बटन को प्रेस करूंगा तो इस कंडीशन में मेरा जो forward कॉन्टेक्टर है ये ऑन नहीं होगा, यानी कि हमारा जो रिवर्स कॉन्टेक्टर है इसका भी इंटरलॉकिंग प्रॉपर वर्क कर रहा है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों यदि आप इसका power wiring बहुत ही आसान तरीके से समझना चाहते हो तो इसके लिए राइट वाली वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देख लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।